हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग class 10 का CBSE का लिटरेचर स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्त। जो बच्चे 2023 में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा है दोस्त। आज हम लोग Letter To God पढ़ेंगे दोस्त, जो कि बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है। चलिए शुरू करते हैं। इसमें क्या होता है कि एक किसान की कहानी होती है, उसको भगवान पे बहुत भरोसा होता है और वो भगवान से कुछ डिमांड करता है, अनयूजुअल डिमांड करता है। हम लोग इस चैप्टर में पढ़ के समझने की कोशिश करेंगे आखिर किस तरह का वो किसान डिमांड करता है भगवान से। चलिए शुरू करते हैं। They say faith can move mountains. लोग कहते हैं कि भरोसा से अगर आपके ऊपर, अगर आपका भरोसा है किसी के ऊपर तो आप पर्वतों को भी हिला सकते हैं। But what should we put our faith in? लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आपको भरोसा किसके ऊपर करना चाहिए। अरे भैया ठीक है, हम भरोसा करेंगे, लेकिन किसके ऊपर करें? This is the question this story delicately poses. ये जो कहानी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं इसमें यही जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है। Lencho is a farmer who writes a letter to God. Lencho जो है एक किसान है, ठीक है, और वो भगवान को एक चिट्ठी लिखता है। When his crops are in, जब उसका फसल बर्बाद हो जाता है, आस्किंग फॉर हंड्रेड पेसोस, और वो भगवान से क्या करता है, सौ पेसोस को माँगता है। जैसे हमारे यहाँ रुपया चलता है, पैसा चलता है, उस तरह वहां पर पेसो चलता है दोस्त। Does Lencho letter reach God? क्या लैंको की चिट्ठी भगवान तक पहुंचती है? Does God send him the money? क्या भगवान उसको पैसा भेजते हैं? Think of your own answer to these questions. इन प्रश्नों को हम लोग को खुद सोचना है। And guess how the story continues. और हम लोग को ये अंदाजा लगाइए कि कहानी कैसे चलेगी। अगर कोई आप सोचिए, आप भगवान को चिट्ठी लिखेंगे, क्या भगवान आपको पैसा भेजेंगे? ऐसा थोड़ा मुश्किल है, बट देखते हैं कहानी कैसा बोलता है। Before you begin to read it, हम लोग इस कहानी को पढ़ने के पहले हम लोग को ऐसा सोचना है कि क्या वास्तव में ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता, ये हम लोग कहानी पढ़ के समझते हैं। The house, the only one in the entire valley, sat at the crest of a low hill. जो घर होता है लैंको का, वो वहाँ की जो वैली होती है, जो वहाँ का पहाड़ होता है, उसकी जो घाटी होती है, वहाँ पर इकलौता घर होता है उस मुकाम पे, उस जगह पे। From this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. वहां से कोई भी देख सकता है क्या नदियों को, घाटियों को, उसके फसल्स को, हर चीज को देखा जा सकता है।
जो उसके जो फसल हैं कैसे दिख रहे हैं, पके हुए मक्के के बाल, उसके फूल, जो इस बात को पुख्ता करते हैं कि उसके फसल में बहुत ही अच्छा अनाज निकलेगा, उसका फसल तैयार होकर निकलेगा, उसका हार्वेस्ट बहुत अच्छा होगा। कोई भी देख के बता सकता है। The only thing the earth needed was a downpour और एटलीस्ट अ शावर। उसमें सिर्फ एक चीज की कमी रह गई है, क्या? अगर भगवान जी थोड़ा सा बारिश करवा देते, जैसे फुहारा टाइप का हल्का सा, तो उसका जो हार्वेस्ट होता वो और भी बेहतरीन हो सकता था। Throughout the morning Lencho who knew his field, सुबह से लैंको को पता था कि उसका फील्ड कैसा है, तैयार है, कितना अच्छा उसमें हार्वेस्ट होने वाला है, कितना अच्छा फसल लगा हुआ है, मक्के के बाल कितने अच्छे लगे हुए हैं, वो उसको पता रहता है। Intimately had done nothing but see the sky towards the north east. वो क्या करता है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में वो आसमान को देखता है और वो उम्मीद लगाता है काश थोड़ा सा एक हल्का सा बारिश हो जाता। Now we are really going to get some water women. और वो क्या करता है, अपनी पत्नी को बोलता है कि लगता है कि आज वास्तव में थोड़ी बारिश हो जाएगी। वो अपनी पत्नी को ऐसा बोलता है कि अगर हो जाता तो कितना मजा होता। अपनी पत्नी से बात करते हुए ऐसा सोचता है वो। The women who was preparing supper replied yes God willing. वो उसकी पत्नी खाना बना रही होती है और वो बोलती है अगर भगवान की इच्छा होगी तो जरूर बारिश होगी। The older boys were walking in the field. जो उसके बड़े बेटे होते हैं, जो बड़े बच्चे होते हैं उनके घर के, वो खेतों में काम कर रहे होते हैं। While the smaller one were playing near the house. और जो उनके घर में जो छोटे बच्चे होते हैं वो घर के नज़दीक खेल रहे होते हैं। Until the women call to them all come for dinner. कब तक खेल रहे होते हैं? जब तक कि उनकी माँ उन लोगों को खाने के लिए ना बुला ले। It was during the meal that, मतलब खाने के दरमियान, जब वो लोग खाने पे बैठ गए होते हैं तो खाने के दरमियान क्या होता है, just as Lencho had predicted, जैसा कि लैंको ने क्या किया था, प्रेडिक्ट किया था। प्रेडिक्ट किया मतलब, यहां पर प्रेडिक्शन का मतलब क्या होता है, भविष्यवाणी, ठीक है। तो जो भविष्यवाणी किया था, big drop of rains began to fall, मतलब बारिश की बड़ी बड़ी बूंदें गिरेंगी। In the north east huge mountains of clouds could be seen approaching. मतलब नॉर्थ ईस्ट से बहुत काले बादल, जो मतलब बारिश कैसे होगी, काले बादल आएंगे, तो नॉर्थ ईस्ट से जो बादल हैं वो क्या कर रहे हैं, उसके खेतों की तरफ आ रहे होते हैं, अप्रोच कर रहे होते हैं, पहुंच रहे होते हैं। The air was fresh and sweet. और जब बारिश होने वाली होती है तो आपको पता होगा कि हवाएं बहुत मंद मंद बहती हैं, बहुत अच्छा लगता है, हवा में एक अलग तरह की सुगंध आ जाती है। The man went out for no other reason that to have the pleasure of feeling the rain on his body. और वो आदमी लैंको और उनके जो बच्चे होते हैं वो खेत मतलब खेतों की तरफ जाते हैं। क्यों जाते हैं? उनको इस बात का एहसास होता है कि जो मैंने सोचा था बारिश होने के लिए, अब बारिश होने वाली है, उसकी बूंदें शुरू हो गई हैं और उसका मज़ा लेने के लिए, जैसे हम लोग भी जाते हैं बारिश में मज़ा लेने के लिए, वैसे वो भी निकलता है अपने खेतों की तरफ। And when he return he exclaimed, जब वहां से लौटता है तो वो आश्चर्य में बोलता है, क्या? These aren't raindrops falling from the sky, they are new coins. क्या बोलता है? ये जो पानी की जो बूंदें गिर रही है ना, ये क्या है? ये पानी की बूंदें नहीं है, तो क्या है? ये हमारे लिए कॉइन्स हैं। कॉइन्स मतलब पैसा। क्यों? क्योंकि वो सोच रहा था कि ये जो अनाज होगा, जो मक्के की जो मेरी फसल तैयार होगी, इसको बेचेंगे तो हमको पैसा मिलेगा। तो वो उस मक्के की फसल को पैसे से तुलना करता है, कंपेयर करता है। The big drops are ten cents pieces and the little ones are fives. क्या बोलता है? ये जो बड़े बड़े जो पानी की जो बूंदे हैं ना, वो दस सेंट के हैं और छोटे वाले पांच सेंट के हैं। सोचिए, हम लोग भी कितना उम्मीद कर लेते हैं ना चीजों से, कैसे कैसा हम लोग अंदाजा लगाते हैं पानी की बूंद को पैसे से, बड़ा बूंद दस पैसे का, छोटा बूंद पांच पैसे का। मतलब ये एक मजेदार अनुभव है दोस्त। With a satisfied expressions he regarded the field of ripe corn with its flower. अब क्या बोलता है, उसके मन में संतुष्टि की भावना होती है और क्या क्या सोचता है, जो उसके खेतों में जो फसल तैयार फसल होती है, उसके जो फूल होते हैं, उसको देखकर वो बहुत आनंदित होता है। अब सोचिए ना, किसान को और क्या चाहिए, उसका फसल बहुत बढ़िया तैयार हो, उससे ज्यादा खुशी उसको क्या हो सकती है। Draped in a curtain of rains, उसको क्या लगता है कि जैसे ये जो बारिश है ना, उसके फसल को लाजवाब कर देगी, बहुत बेहतरीन कर देगी। क्यों? अब लास्ट मोमेंट में थोड़ा सा बारिश चाहिए और भगवान आपके लिए थोड़ा बारिश करवा रहे हो, तो इससे ज्यादा खुशी की बात एक किसान के लिए और क्या हो सकती है।
But suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstones began to fall. देखिए दुर्भाग्य क्या होता है, बट अचानक से क्या होता है, बहुत तेज हवाएं चलने लगती हैं और तेज हवा के साथ साथ बड़े बड़े ओले भी गिरने हो, गिरने लगते हैं। हेल स्टोन मतलब बड़े बड़े पत्थर, कौन से? बर्फ के। तब क्या होता है, These truly did resembles new silver coins. उनको लगता है कि अरे भैया ये तो बड़े बड़े पत्थर हैं, इसका मतलब क्या हो गया, ये हमारे लिए सिल्वर कॉइन्स हैं। पानी की बड़ी बूंदे दस सेंट, छोटी बूंदे पांच सेंट, और ये बर्फ के जो ओले हैं ये क्या हो गए, सिल्वर कॉइन्स। सोचिए कैसा ये लोग कंपेयर कर रहे हैं। The boys exposing themselves to the rain, बच्चे लोग जाकर पानी में जम के खेलने की कोशिश कर रहे हैं, अपने आप को पानी में भिगोने की कोशिश कर रहे हैं। Ran out to collect the frozen pearls. देखिए अब यहां पर जो बर्फ के ओले हैं इसका तुलना किससे किया गया है, फ्रोजन पर्ल्स से, यानी जमे हुए मोती। अब सोचिए हम लोग भी जब छोटे रहे थे तो हम लोग भी जब बर्फ गिरता था तो हम लोग भी चुनने जाते थे, और समटाइम्स तो हम लोग उठा के यार खा भी लेते थे उसको। तो उस तरह से ये लोग भी चुनने जाते हैं। It's really getting bad now. और जब बारिश बहुत तेज होने लगती है तो अब क्या लगता है, लैंको को महसूस होता है कि अब जो है ये ज्यादा हो रहा है, अब इतना नहीं होना चाहिए, अब ये खराब होने वाला है। वो आदमी बहुत आश्चर्य में बोलता है, I hope it passes quickly. अब सोचता है क्या, भगवान करे कि अब जल्दी से खत्म हो जाए, अब उसके फसल को नुकसान हो रहा है, तो वो ऐसा सोचता है, it did not pass quickly. बोलता है, सोचता है कि अब इतना जल्दी खत्म नहीं होगा, इतनी तेज बारिश है, इतना बादल है, इतना जल्दी रुके कैसे। For an hour the hail rain on the house, the garden, the hill side, the cornfield, on the whole valley. मतलब घंटे तक बारिश होती रही, ओला गिरता रहा उनके घर पे, उनके बागीचे में, पूरे पहाड़ की तराइयों में, उनके मक्के के फसल पे, खेतों में, पूरी घाटी में एक घंटे तक ताबड़तोड़ बारिश होती रही। द फील्ड वॉज वाइट, पूरा जो उनका खेत था बर्फ के टुकड़े के कारण क्या हो गया, सफेद हो गया। As it covered with salt, जैसे लग रहा था कि ये पूरा नमक का एक चादर जैसा हो गया, नमक का एक ढेर जैसा पूरा ढक लिया खेत को। Not a leaf remain on the trees, पेड़ पर एक भी पत्ता नहीं बचा।
The corn was totally destroyed. वो जो मक्के की जो फसल थी पूरी तरीके से बर्बाद हो गई। The flowers were gone from the plants. और पौधे से जो फूल थे ना भैया, इस ओले के कारण सब झड़ गए, गिर गए। Lencho soul was filled with sadness. Lencho का जो दिल था ना भैया, दुख से बैठ रहा था, दुख से भर रहा था। उसके बाद क्या बोलता है, when the storms had passed, जब तूफान खत्म हो गई, he stood in the middle of the field and said to his son. Lencho क्या हुआ, खेतों के बीच में जा गया, खड़ा हुआ और अपने बच्चे से बोला, a plague of locust would have left more than this. मतलब जो टिड्डियां होती हैं, जो कीड़े होते हैं, वो भी इतना ज्यादा तबाह नहीं करता है दोस्त। The hail has left nothing. ये जो ओले गिरे हैं ना, खेतों में कुछ भी नहीं छोड़ा। This year we will have no corn. इस वर्ष हम लोगों का कोई भी फसल नहीं होगा। यहाँ पर मक्के के बारे में बात कर रही है। That night was a sorrowful one. वह रात इन लोगों के लिए बहुत ही दुखदाई, कष्टदाई, दुख भरा था। All our work for nothing. ये लोग सोच रहे हैं कि जितना भी हम लोगों ने काम करा, ये क्या हुआ, सब खत्म हो गया, सब नील बटा सन्नाटा हो गया। क्यों भैया? साल भर कोई मेहनत करेगा, इतना खेत में मेहनत करेगा और लास्ट में भगवान आकर उसके ऊपर इतना वज्रपात कर दें, उसको कैसा लगेगा एक किसान को, सोच के देखिए। There is no one who can help us. अब वो क्या सोचता है कि इस धरती पर कोई नहीं है जो कि हमारी मदद करेगा। We all go hungry this year. मतलब अब हम सारे लोग इस पूरा साल भर हम लोग अब भूखे रहेंगे। क्यों भैया? पूरा फसल नष्ट हो गया, अब बेचेंगे क्या, पैसा कहां से आएगा, खाएंगे क्या? But in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley, there was a single hope, help from God. मतलब जो लोग उस घाटी, बीच घाटी में अकेले रह रहे हैं, कौन लोग? लैंको और उनका परिवार। अब उनके दिमाग में सिर्फ एक ही उम्मीद की किरण बची हुई है, और वो उम्मीद की किरण कौन था? सिर्फ भगवान से मदद, कि अब वही उनका मदद कर सकते हैं इस धरती पे, और कोई भी उनका मदद नहीं कर सकता है।
Don't be so upset even though this seems like a total loss. Remember no one dies of hunger. अब क्या होता है, मन में अब संतोष, भैया जब तकलीफ हो जाती है तो लास्ट में इंसान है ना भाई, मन में संतोष तो आएगा ही आएगा। कैसे करेंगे हम लोग संतोष? गरीब लोग ही सबसे अधिक संतोष करता है। अब वो क्या बोलता है, यार इतना परेशान मत होइए, don't be upset even though this seems like a total loss. यहां यद्यपि हम लोग का पूरा नुकसान हो चुका है, पूरा फसल नष्ट हो चुका है, रिमेंबर, याद रखिए, no one dies of hunger, कोई भी भूख से नहीं मरता। भगवान जिसको जन्म देते हैं उसके लिए भोजन की व्यवस्था वो पहले से ही करके रखते हैं। That's why they say no one dies of hunger. इसलिए लोग क्या कहते हैं कि कोई भी भूख से नहीं मरता, क्योंकि भगवान उसके लिए भोजन का व्यवस्था पहले से ही करके रखते हैं। ऑल थ्रू द नाइट, रात भर क्या होता है भैया, Lencho's thought only of this one hope. Lencho के दिमाग में सिर्फ यही एक उम्मीद चल रही होती है, क्या? द हेल्प ऑफ गॉड, भगवान से मदद, भगवान से मदद, भगवान से मदद। मतलब भगवान is the only person on this whole universe who is going to help Lencho. मतलब वही एक इकलौते ऐसे इंसान हैं, भगवान हैं, जो भी आप समझ लीजिए, जो कि लैंको का मदद कर सकते हैं। Whose eyes as he had been instructed, उनकी आंखें जैसा कि उसको ऐसा महसूस होता है, निर्देशित करता है, सी एवरीथिंग, कि वो सब कुछ देख सकता है। Even what is deep in one's conscience, यहां तक कि आपके मन में क्या चल रहा है ये भी भगवान समझ सकते हैं। यानी कि भगवान is everywhere, he is omnipresent, वो हर जगह है, सर्वव्यापी हैं। आपके मन में, हमारे मन में, हमारे आसपास में क्या हो रहा है वो सब कुछ को पहचानते हैं, समझते हैं, उनको पता है। Lencho was an ox of a man. देखिए यहां पर कैसे तुलना किया गया है। Lencho was an ox of a man. Lencho क्या था? ऑक्स मतलब बैल होता है, आदमी का बैल नहीं। यहां मतलब निकलता है लैंको बहुत ही कठिन परिश्रमी इंसान था, बैल की तरह काम करने वाला। बैल कैसे काम करता है भाई? खेत में पूरा आपका खेत जोत देता है। मतलब वो बहुत ही कठिन परिश्रमी था, बहुत मेहनत करता था। Working like an animal in the field, जैसे खेत में वो जानवर की तरह मेहनत करता था।
But still he knew how to write, लेकिन फिर भी उसको मालूम था कि हमको लिखना है भाई। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को, एट डे ब्रेक, जब दिन हुआ, he began to write a letter which he himself would carry to town and place in the mail. क्या किया, एक चिट्ठी लिखा और चिट्ठी लिखकर खुद वो खुद शहर में गया और वहां के लेटर बॉक्स में, डाकखाने में उसको चिट्ठी को डाली। ठीक है, वो खुद वहां जाकर ऐसा करता है। अब उसके बाद क्या बोलता है, it was nothing less than a letter to God. कुछ नहीं, सिर्फ क्या है, भगवान को एक चिट्ठी। गॉड, वो क्या लिखता है आप समझिए, क्या इंटरेस्टिंग बात वो लिखता है। गॉड, ही रोट, वो लिखता है क्या, भगवान, if you don't help me, अगर आप हमारी मदद नहीं करेंगे, my family will and I go hungry this year, मतलब मेरा परिवार और मैं, मतलब हम सारे लोग इस साल भूखे रह जाएंगे। I need hundred pesos in order to sow my field again, मुझे सौ पेसोस की जरूरत है क्योंकि मुझे अपने खेत में दोबारा से फसल लगाने हैं। Again and to live until the crop comes, और जब तक कि फसल उग के कट ना जाए, हार्वेस्ट ना हो जाए, तब तक हम लोग के लिए भोजन की व्यवस्था। मतलब दो चीज चाहिए उसको, एक फसल लगाना और जब तक फसल कट ना जाए तब तक का भोजन का arrangement. Because the hail storm, और बोलता है, क्योंकि चिट्ठी लिखता है ना, क्योंकि ये जो क्या भगवान को बोलता है, भगवान जी देखे आप ओला गिरवा दिए और हमारा सब फसल नष्ट हो गया, अब blah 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 blah, ये सारी बातें वो भगवान को लिख। He wrote to God on the envelope, put the letter inside and still troubled went to town. अब क्या करता है, वो चिट्ठी लिखता है, उसके ऊपर जैसे हम लोग एड्रेस लिखते हैं ना, जहां हम लोग को चिट्ठी भेजनी होती है उसका हम लोग एड्रेस लिखते हैं टू करके, और लैंको साहब क्या करते हैं, वहां पर टू के लिखकर सिर्फ गॉड लिख देते हैं, भगवान। मतलब चिट्ठी डायरेक्टली भगवान को जाएगी। जैसे सबको पता है भगवान का एड्रेस, आपको पता है भैया, हमको तो नहीं पता भगवान का एड्रेस, हमको सिर्फ एक ही चीज पता है, भगवान सारे इंसानों में वास करते हैं, यानी आप भगवान हैं, हम भगवान हैं, हम सब लोग भगवान हैं, क्योंकि भगवान हम सब में वास करते हैं, निवास करते हैं, इसका मतलब हम लोग सब लोग भगवान हैं। लेकिन यहां पर लैंको साहब क्या सोचते हैं कि भगवान किसी खास जगह पर रहते हैं, ये चिट्ठी डायरेक्टली भगवान के पास ही जाएगी।
पुट द लेटर इनसाइड, उस इन्वेलप में चिट्ठी को वो डालते हैं। स्टिल ट्रबल्ड, फिर भी उनको तकलीफ होती है, परेशान होते हैं, दिमाग में कंफ्यूजन होता है। वेंट टू टाउन, और वो शहर जाते हैं। At the post office he place a stamp on the letter and drop in to the mail box. शहर जाते हैं, पोस्ट ऑफिस में जाते हैं, डाकखाने में, वहां से एक स्टैम्प खरीदते हैं, उसको लिफाफे पे चिपकाते हैं और लास्ट में जाकर उसको लेटर बॉक्स में डाल देते हैं। One of the employees who was a postman and also helped at the post office, मतलब वहां पर पोस्ट ऑफिस में जो एम्प्लॉयज लोग होते हैं उसमें से एक बंदा जो कि पोस्टमैन भी था और पोस्ट ऑफिस के कामों में मदद भी करता था, वेंट टू हिज बॉस, क्या करता है वो अपने बॉस के पास जाता है, laughing heartily and showed him the letter to God. खूब खिलखिलाकर हंसता हुआ अपने बॉस के पास जाता है और अपने बॉस को वो चिट्ठी दिखलाता है कि देखिए सर, ये भगवान को लिखी गई चिट्ठी है। Never in his career as a postman had he known that address. मतलब अपने पूरे नौकरी के इतिहास में वो भगवान का जो ये पता है जहां पर ये चिट्ठी जानी है उसको नहीं पता है। भैया तो किसी को नहीं पता है, ना आपको ना हमको, किसी को नहीं पता है। तो उस पोस्टमैन को कैसे पता होगा कि वो चिट्ठी कहां भेजनी है? बस उसके ऊपर लिखा क्या था भैया, to God. The postmaster, a fat amiable fellow, also broke out laughing. वो जो पोस्टमास्टर था, मतलब उस डाकखाने का जो बॉस था, हेड था, बहुत ही मिलनसार आदमी, वो भी उस चिट्ठी को देखकर बहुत खिलखिलाकर हंसना शुरू कर दिया। But also immediately he turn serious, अचानक से फिर वो गंभीर हो गया, हंसता हुआ गंभीर हो गया। Tapping the letter on his desk, चिट्ठी को लेकर अपने डेस्क पर वो टैप करने लगा, ऐसे मतलब ठोकने जैसा लग करने लगा। कमेंटेड, उसके बाद वो कुछ बात बोला। व्हाट फेथ, कितना भरोसा है भैया। I wish I had the faith of the man who wrote this letter. वो बोलता है काश मेरा भी भरोसा उस इंसान पे जिसने ये चिट्ठी लिखी उसके ऊपर भी इतना हो पाता। Starting up a correspondence with God, जो कि भगवान के ऊपर वो चिट्ठी लिख दिया। यानी सोचिए वो इंसान भगवान पे इतना ज्यादा भरोसा करता है, मतलब उसके दिमाग में यह बात होती है कि देयर इज गॉड, भगवान हैं, and he is going to help him by hook और बाय क्रुक। इसका मतलब भगवान उसको मदद करेंगे, जैसे तैसे किसी भी तरह से भगवान उसका मदद करेंगे। उसका भरोसा इतना स्ट्रांग होता है, इतना स्ट्रांग बिलीफ होता है उसका भगवान के ऊपर।
So in order not to shake the writer's faith in God, इसलिए वो पोस्टमास्टर साहब क्या बोलते हैं, सोचते हैं कि उस आदमी का भरोसा भगवान पर से नहीं टूटना चाहिए। उसके लिए वो क्या करना चाहते हैं, the postmaster came up with an idea. Postmaster के दिमाग में एक योजना आती है, ख्याल आता है, आंसर the letter, उस चिट्ठी का उत्तर देने के लिए, रिप्लाई करने के लिए। But when he opened it, जब वो उस लिफाफे को खोलते हैं, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill. जब वो चिट्ठी लिफाफे को खोलकर जब उसके अंदर की चिट्ठी को वो देखते हैं, तब उनको लगता है कि भैया मेरा मन तो बहुत साफ है, हम उसका चिट्ठी का रिप्लाई करना चाहते हैं, बट वहां पर मेरे मन के अलावा कुछ और भी चीज की जरूरत है। और वो जरूरत क्या है भैया? इंक और पेपर नहीं, उसके अलावा भी कुछ चाहिए। आपको तो पता है क्या चाहिए। But he stuck to his resolution. लेकिन पोस्टमास्टर साहब को तो भैया अपने योजना पर तो टिके हुए थे ना, भैया अब हमको जवाब देने का मन कर रहा है तो now I am ready to reply this letter what that fellow has written. तो आप कैसे लिखेंगे भैया? अब देखिए, he asked for money from his employees. अब वो क्या बोले कि चलो भैया थोड़ा चंदा इकट्ठा कर लेते हैं, सबसे डोनेशन मांग लेते हैं, अपने एम्प्लॉइज के पास जाते हैं, सबको बोलते हैं भैया थोड़ा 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 कंट्रीब्यूट करो, ठीक है। He he himself gave part of his salary, वो अपने तनख्वाह का एक हिस्सा दे देते हैं, बाकी लोगों से थोड़ा थोड़ा अमाउंट मांगते हैं और अपना एक अच्छा हिस्सा दे देते हैं। And several friends of his were obliged to give something for an act of charity. और उसके जितने भी मित्र होते हैं सब लोग ये सोचते हैं चलो भैया चैरिटी करते हैं, चैरिटी मतलब दान, चलो कुछ दान कर देते हैं किसी एक भले कॉज के लिए, एक अच्छे रीजन के लिए कुछ दान कर देते हैं, सारे लोग मिलके कुछ पैसा इकट्ठा। It was impossible for him to gather together the hundred pesos. लेकिन ये उनके लिए बहुत असंभव वाली बात थी कि सौ पेसोस का व्यवस्था करना, सौ पेसोस एक बहुत बड़ा अमाउंट था, उतना पैसा का अरेंजमेंट करना पोस्टमास्टर साहब के लिए बहुत दिक्कत भरा था। So he was able to send the farmer only a little more than half. इसलिए ये लोग क्या किए कि सारा अरेंजमेंट करने के बाद भी इन लोगों के पास जो आधा से थोड़ा ही ज्यादा अरेंजमेंट हो पाया, मतलब मोर देन फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी जो भी होगा, इतने ही लोग अरेंज किए।
The farmer only little more than half, आधा से थोड़ा ज्यादा। He put the money in an envelope addressed to Lencho and with it a letter containing only a single word as a signature God. और उसके बाद क्या हुआ, उस पैसे को वो लिफाफे में रखे और वो भी बिल्कुल वैसे ही जैसे टू में वो गॉड लिखा था, टू में ये लैंको लिख देते हैं। और लिखने के बाद नीचे चिट्ठी में क्या करते हैं, जैसे हम लोग साइन करते हैं ना, जैसे लिखते हैं ना कि आपका भरोसेमंद, आपका प्यारा बेटा, आपकी प्यारी दीदी, भैया, कुछ भी लिखते हैं, तो वहां पर वो क्या लिख दिए, गॉड। ठीक है। The following Sunday Lencho came a bit earlier. अगले रविवार को लैंको जो पोस्ट ऑफिस है थोड़ा जल्दी पहुंच गया। देन यूजुअल टू आस्क, और वहां पर जनरली से पहले पहुंच के क्या पूछता है वहां पे सुनिए। If there was a letter from him, क्या भगवान से कोई चिट्ठी आई है? It was the postman himself who handed the letter to him. वो पोस्ट, अ, जो पोस्टमैन था, जो चिट्ठी निकाल कर रहा था, वो खुद अपने हाथों से चिट्ठी को किसको दिया? लैंको को। While the postmaster experiencing the contentment of a man, और पोस्टमास्टर साहब के मन में एक खलबली मची हुई थी, क्या कि अरे ये चिट्ठी जब उसको मिलेगी तो वो जब चिट्ठी खोलेगा, उसके अंदर जब पैसा देखेगा तो कितना खुश होगा, क्योंकि सबको पता है भैया भगवान के पास चिट्ठी तो पहुंचती नहीं, पैसा तो मिलता नहीं, लेकिन वो रिप्लाई किए। सोचिए कितनी बड़ी बात है। अब पोस्टमास्टर साहब को इस बात की उम्मीद थी कि जब चिट्ठी उसको मिलेगी तो बेचारा बहुत खुश होगा, बहुत उसको अच्छा लगेगा। Who has performed a good deed looked for, looked on from his office. और वो अपने ऑफिस के खिड़की से जहां से भी संभव था वहां से देख रहा था। किसको? लैंको को, कि लैंको जब चिट्ठी खोलेगा तो उसके अंदर में कितना संतुष्टि भरा बात होगा। लेकिन क्या होता है अभी आप देखिए इसमें क्या होता है। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. अब पता आपको, लैंको को जैसे चिट्ठी खोला देखा उसके अंदर में पैसा है, लैंको को थोड़ा भी आश्चर्य नहीं हुआ। सोचिए अगर आपको कोई थोड़ा भी कुछ देता है तो आपको लगता है कोई गिफ्ट कर देता है तो अरे वाह कितना बढ़िया था यार, एक गिफ्ट मिला हमको, दीदी दी, भैया दिया, मेरा दोस्त दिया। लेकिन लैंको को थोड़ा भी सरप्राइज नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? सोचिए क्यों नहीं हुआ। सच वॉज हिज कॉन्फिडेंस, कितना उसको भरोसा था भगवान पे। वो सोचा था कि हम चिट्ठी लिखे हैं तो इसका रिप्लाई आएगा, भगवान जी हमको पैसा भेजेंगे। सोचिए भरोसा कितना स्ट्रांग था उसका, कितना स्ट्रांग बिलीफ भगवान के ऊपर। पैसा आएगा तो आएगा, चाहे जो हो जाए, भगवान है भाई, कोई ऐरा गैरा नथु खैरा नहीं है, भगवान है, पैसा तो भेजेंगे ही भेजेंगे। इतना भरोसा भगवान के ऊपर।
बट देखिए अब कहानी में ट्विस्ट क्या लाजवाब है। But he began angry when he counted the money. Envelope खुला, पैसे की गिनती हुई, पैसा कम, मन में क्रोध तैयार। सोचिए कितना गुस्सा उसको आया होगा। बोला साला भगवान जी से मांगे हम सौ पेसोस, भगवान जी पैसा भेजे, लेकिन कम कैसे हो गया? गुस्सा क्यों आया उसको? God could have good, God could not have made a mistake. भगवान से गलती नहीं हो सकती। सोचिए उसका भरोसा क्या स्ट्रांग है, वो बोलता है भगवान से गलती नहीं हुई होगी, पैसा भेजे होंगे तो। अरे यार, जो खुद भगवान है, जिसके पास अथाह पैसा होगा और वो पैसा भेजेंगे तो कम भेजेंगे? साला पूरा दुनिया जिनकी मुट्ठी में, और वो बोलेंगे साला तो कम पैसा भेजेंगे। सोचिए उसका भरोसा कितना स्ट्रांग है। Nor could he have denied Lencho what he had requested. सोचिए उसका भरोसा का, देखिए दाद दीजिए कि वो ये भी सोचता है कि साला वो बोलता है कि हम इतना बढ़िया उनका भक्त हैं, हम उनसे रिक्वेस्ट किए, मेरा रिक्वेस्ट को ठुकरा भी नहीं सकते हैं। कमाल का भरोसा है भैया। लैंको क्या कमाल का सोचता है कि चिट्ठी हमने लिखी, मेरा उनके ऊपर फेथ है और उनको पैसा तो भेजना ही पड़ेगा भाई, हम उनका भक्त हैं तो उनको देना ही पड़ेगा भाई, कोई ऑप्शन नहीं उनके पास। हम मर जाएंगे नहीं तो नहीं भेजिएगा तो, हम तो मर गए, अब भेजिए। इतना भरोसा, लाजवाब। ठीक है। Immediately Lencho went up to the window to ask the paper and ink. अब लैंको को बहुत गुस्सा आया, क्रोध में। अब वो क्या बोलता है कि भैया, वो वापस गया पोस्ट ऑफिस में, बोलता है भैया को हमको चिट एगो पेपर दीजिए और हमको कलम दीजिए। फटाफट वो क्या करता है, चिट्ठी लिखता है। On the public writing table, वहां पर हम लोग जानते हैं कि पोस्ट ऑफिस में एक टेबल होता है, राइटिंग टेबल हर जगह होता है, वहां पर हम लोग चिट्ठी कुछ लिखते हैं, एड्रेस लिखते हैं, स्टैंप लगाते हैं वगैरह। जाता है, ही स्टार्टेड टू राइट, लिखना शुरू करता है। With much wrinkling of his brow, उसके भौं को सिकुड़ा, ऐसे सिकुड़ा हुआ भौं होता है, रिंकलिंग मतलब सिकुड़न, चेहरे पे सिकन होती है, सिकुड़ा हुआ भौं होता है। और वो क्या लिखता है, caused by the effort he had to make to express his ideas. अब उसके अंदर में जो बात होती है ना भैया, अब सोचिए ना, आप ही सोचिए ना, जब हम लोग कोई चीज लिखते हैं, जब हम लोग tense होते हैं तो हम लोग आराम से ये भौं सिकुड़ जाता है, चेहरे पे सिकन आ जाती है और हम लोग बहुत टेंस्ड फील करते हैं, पजल्ड फील करते हैं जब इस तरह का सिचुएशन में हम लोग होते हैं। तो when he finished he went to the window to buy a stamp. जब वो चिट्ठी लिख लेता है, फिर से वो, अ, पोस्ट ऑफिस खिड़की पे जाता है और वहां से क्या स्टैम्प मांगता है।
Which he licked and then affixed. अरे भैया जैसे हम लोग करते हैं भाई, जब हम लोग फॉर्म भरते थे ना, चाटे लगाए, एक मुक्का मारे, चिट्ठी में चिपक गई हमारे स्टैंप। ये भी भैया लैंको भैया भी वही करते हैं, स्टैंप मांगे, जीभ से चाटे, उसको लगाए, एक मुक्का, आपका चिट्ठी तैयार। The envelope with a blow to his fist, मुक्का मार के उसको चिपका देते हैं। The moment the letter fell into the mail box, the postmaster went to open it, it said. जैसे वो गया उस लेटर बॉक्स में चिट्ठी को डाला, सबके अंदर में बहुत ज्यादा उत्सुकता थी। क्यों? सब लोग ये सोच रहा था कि आखिर वो चिट्ठी में क्या लिख के दोबारा भेजा होगा। सबके दिमाग में यह था कि शायद thank you बोल के भेजे कि भगवान हमको पैसा भेज दिए, ठीक है बाकी बचा हुआ बाद में भेज दीजिएगा, कुछ ऐसा। सबके मन में यह भावना थी कि आखिर लिखा क्या होगा। पोस्टमैन जो था भागता हुआ गया, लेटर बॉक्स खोला, वो चिट्ठी निकाला और उसमें क्या लिखा हुआ था अब सुनिए, बहुत मजेदार बात, दिल को छू जाने वाली बात होगी। गॉड, भगवान, of the money that I ask for, जिस पैसे की मैंने आपसे उम्मीद की थी, जो मैंने आपसे मांगी थी, ओनली 70 पेसोज रीच्ड मी, सिर्फ 70 पैसों मेरे तक पहुंचा। सेंड मी द रेस्ट, बाकी बचा हुआ भेज दीजिए। Since I need it very much, मुझे इसकी बहुत सख्त जरूरत है। But don't send it to me through the mail, लेकिन मुझे चिट्ठी में मत भेजिएगा, जैसे पैसा भेजे हैं ना वैसे नहीं भेजिएगा। Because the post office employees are a bunch of crooks, क्योंकि जो पोस्ट ऑफिस के जो लोग काम करते हैं ना, ये लोग बहुत धोखेबाज हैं, ये लोग उसमें से पैसा निकाल लिए होंगे, इसलिए आप मेल में मत भेजिएगा, हमको डायरेक्टली मेरे घर पे भेजिएगा। लैंको, सोचिए एक इंसान कैसा भरोसा करता है किसी चीजों पे। यहां पर आप लैंको का उदाहरण से समझ सकते हैं कि लैंको को भगवान पे कितना भरोसा है, इंसानों पे नहीं। इंसान उसका मदद करते हैं। हम लोग भी आज के जीवन में इस चीज को महसूस करते हैं कि कोई आपका कितना भी मदद कर देता है, हम लोग को भरोसा होता ही नहीं है। शायद यूं बोलें कि हम लोग अपना भरोसा खो दिए हैं, अपने करनी से, अपने कर्मों से हम लोग अपना भरोसा खो दिए, इसलिए कोई हम पे अब भरोसा करना चाहता भी नहीं है, चाह कर भी नहीं करता, क्योंकि इतना ठोकर हम लोग खा चुके हैं कि अब पता नहीं आपको अपना भरोसा दिलाने के लिए क्या करना पड़ेगा। जान दे देंगे तो भी भरोसा करेगा कि नहीं करेगा, बोलेगा अरे यार कुछ फायदा होगा इसलिए जान दिया है।
बहुत ही मजेदार चैप्टर दोस्त। अब इसका थोड़ा क्वेश्चन आंसर हम लोग कर लें। को अपने शब्दों में नहीं लिखेंगे, टफ लिखने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है ग्रामेटिकल एरर हो जाए और हमारा नंबर कट भी सकता है। तो इसमें सबसे बेहतर बात क्या है कि अपने शब्दों में आंसर लिखें। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं जो हमारा क्वेश्चन है बुक में। What did Lencho hope for? Lencho किस चीज़ का उम्मीद कर रहा था? लैंको बारिश का उम्मीद कर रहा था। ये ना कि थोड़ी सी बारिश हो जाता तो उसका क्रॉप्स जो है, उसका फसल जो है और अच्छा हो जाता। दूसरा क्वेश्चन है, why did Lencho say the rain drops were like new coins? क्यों बोलता है कि न्यू कॉइन जैसे हैं? क्योंकि न्यू कॉइन से उसको वो रिजेंबल कर रहा था, तुलना कर रहा था कि जो कॉइन होंगे वो हमारे लिए फ्रूटफुल होंगे, हम लोग कॉइन से सब काम कर सकते हैं, पैसा से सब काम कर सकते हैं। इसलिए जो पानी की बूंदे से हो क्या होता था, उनका फसल बहुत अच्छा हो जाता। How did the rain change? What happens to Lencho's field? पानी किसमें बदल गई? रेन जो था किसमें बदल गई? हेल स्टॉर्म में बदल गई और उसका फसल कैसा हो गया? बर्बाद हो गया। ठीक है। What were Lencho's feeling when the hail stop? Lencho की क्या स्थिति थी, कैसा वो महसूस कर रहा था जब बारिश रुकी तो? उसका दिल बैठा जा रहा था, कंप्लीटली अपसेट हो गया था और उसको ये लग रहा था कि अब उसका इतना मेहनत किया हुआ सब पे पानी फिर गया, and there was nothing at all, कुछ भी नहीं बचा उसके पास, कुछ ऐसा उसको फील हो रहा था। Who और what did Lencho's have faith in? Lencho किस पे भरोसा था? भगवान पे। सबसे अधिक भरोसा किसके था उसको? भगवान के ऊपर भरोसा था। What did he do? क्या किया वो? भगवान को एक चिट्ठी लिखी, पैसा के लिए डिमांड किया था वो, hundred pesos. Who read the letter? Letter को कौन पढ़ा जब वो लेटर भेजा तो? लेटर को पोस्टमास्टर साहब पढ़े। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है? What did the postmaster do then? Postmaster साहब जब चिट्ठी पढ़े तो क्या किए वो? सबसे सिंपल भैया, खूब खिलखिला के हंसे थे, याद है ना? Broke into laughter. Was Lencho surprise to find a letter for him with money in it? क्या लेंको को जब वो चिट्ठी मिली जिसमें कि पैसा रखा हुआ था तो उसको कुछ सरप्राइज हुआ? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि उसको भगवान पे भरोसा था कि अगर हम चिट्ठी लिख रहे हैं तो भगवान जी हमको पैसा जरूर भेजेंगे, इसलिए उसको थोड़ा भी आश्चर्य नहीं हुआ। What made him angry? उसको क्रोधित क्या किया? उसको क्रोधित ये कर दिया कि वो मांगा कितना था? हंड्रेड पेसोस, मिला कितना? सेवेंटी पेसोस। थर्टी पेसोस उसको नहीं मिले, इस कारण से उसको बहुत क्रोध हुआ। क्यों क्रोध हुआ था? उसको ये लग रहा था कि शायद जो आ, पोस्ट ऑफिस के जो स्टाफ हैं वो क्या किए हैं, पैसे को रख लिए हैं, इनको नहीं दिए हैं।
What does Lencho have complete faith in? Lencho किस पे फेथ था? हम लोग क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं। भगवान को उसका सबसे अधिक भरोसा था, पूरा का पूरा, सबसे अधिक क्या, पूरा का पूरा भरोसा था भगवान के ऊपर। What sentences in the story tell you this? इस चैप्टर में कौन-कौन सा सेंटेंस जो है कहता है। अब सेंटेंस तो एग्जैक्टली, अ, आपको बुक में लिखा हुआ लाइन आपको आंसर में लिखना है, बट हम एक हल्का सा रिमाइंड करने की कोशिश करते हैं। याद होगा जब वो भगवान को चिट्ठी लिखता है, इस बात से पता चलता है कि उसका भरोसा था भगवान पे। दूसरा, जब पोस्टमास्टर साहब ये बात कर रहे थे कि उसके भरोसे को नहीं तोड़ेंगे, तब एक ये भी हो सकता है कि जब वो चिट्ठी लिख के उसको जो 30 पैसों कम था तो उसके लिए दोबारा जो चिट्ठी लिख रहा था। इन सभी बातों से पता चलता है कि लैंको का भगवान के ऊपर कितना ज़्यादा फेथ था। अगला है, why does the postmaster send money to Lencho? Lencho को भग-, पोस्टमास्टर साहब क्यों पैसा भेजे? इसलिए भेजे क्योंकि पोस्टमास्टर साहब नहीं चाहते थे कि किसी का भगवान के ऊपर इतना ज़्यादा भरोसा होना टूट जाए, क्योंकि जब हम भरोसा करते हैं किसी के ऊपर तो एक अलग तरह का फीलिंग होता है उसके प्रति। अगर वो भरोसा गलती से भी टूट जाता है ना दोस्त, तो बहुत बुरा लगता है। अब पोस्टमास्टर साहब ये नहीं चाहते थे। Why does he sign the letter God? और लास्ट में चिट्ठी पैसा भेजते समय नीचे साइन में गॉड क्यों लिखे? इसलिए लिख दिए ताकि सामने वाले को, यानी कि लैंको को ये समझ में आ जाए कि वो चिट्ठी कोई और नहीं, भगवान ही उसको लिखकर भेजे हैं। Did Lencho try to find out who had sent the money to him? Why और why not? अरे भैया एक चीज बताइए, लैंको को जब पता ही था कि हम चिट्ठी भगवान को लिखे हैं, भगवान हमको थर्ट, अ, हंड्रेड पेसोस भेज रहे हैं, तो उसको जरूरत क्या था पता करने का? इस कहानी के हिसाब से वो जानता था कि ये चिट्ठी भगवान जी लिखे हैं, तो पता करने की क्या जरूरत है? ठीक है, तो it is not necessary at all to find who has sent money to him. ठीक है, यहां पर एकदम बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर स्पष्ट है। The next one is, what does Lencho think has taken the rest of the money? अब लैंको क्या लगता है किसने पैसा ले लिया होगा? डेफिनेटली कौन? The employee from the post office. They might have taken money from Lencho's letter. ऐसा उसको लग रहा था कि वहां से वो लोग क्रुक हैं, वो लोग पैसा निकाल लिए होंगे। What is the irony in this situation? The irony is, irony का मतलब क्या होगा यहां पर? विरोधाभास। कैसा विरोधाभास होगा यहां पर? The situation is the staff, postmaster and the people from the post office, they have already collected money from themselves and they send all those money to whom? The Lencho. Despite the fact Lencho was just blaming That they had already taken their money what the God has sent to him. भगवान जो भेजे उस पैसे को ये सोच रहा है कि ये लोग ले लिए हैं, बट पैसा कौन भेजा था? यही लोग भेजे थे। यही दुर्भाग्य था, आयरनी थी इस बात की। Are the people like Lencho in the real world? Real world में लैंको जैसे कोई लोग हैं क्या? शायद नहीं, क्योंकि कोई भी ऐसा नहीं सोचता कि भगवान को हम चिट्ठी लिखेंगे भगवान हमको पैसा भेज देंगे, ऐसा नहीं होता, कोई भरोसा नहीं करता इतना। रियल वर्ल्ड में तो शायद नहीं है, मेरे हिसाब से नहीं है। तो आप इसको अपने शब्दों में ऐसा लिखेंगे। What kind of person would you say he is? वो किस तरह का इंसान था? एक uh, बहुत ही हार्ड वर्किंग था। इस कहानी में याद होगा उसकी तुलना एक जानवर से की गई है, बैल से की गई है। बहुत हार्ड वर्किंग पीपल था, खेत में बहुत जम के काम करता था और वो एक भगवान पे भरोसा रखने वाला इंसान था, जिसको भगवान पे पूरा भरोसा होता था। ठीक है, इस तरह का वो इंसान था। आप ऐसे लिख सकते हैं। You may select appropriate words from the box to answer the questions. इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए कुछ वर्ड्स भी दिए गए हैं, जैसे greedy, naive, stupid, ungrateful, selfish, comical, unquestioning. इस तरह का शब्दों का भी यूज आप कर सकते हैं आंसर लिखते समय। अगला क्वेश्चन है, there are two kinds of conflict in this story. दो तरह के कॉन्फ्लिक्ट हैं। कॉन्फ्लिक्ट मतलब झगड़ा, विरोधाभास, इस तरह का आर्ग्यूमेंट टाइप का बात है। कौन कौन है? Between human and nature. Human मतलब मानव, नेचर मतलब हमारी प्रकृति, हमारा व्यवहार, किसी भी सेंस में हम इसको यूज करके लिख सकते हैं। And between human and themselves, और मानव खुद, मानव और वो खुद का उनका कैरेक्टरिस्टिक। इसमें how are these conflicts illustrated, कैसे इसको हम लोग लिख सकते हैं? चूंकि इसका आंसर आपको अपने शब्दों में देना है, लंबा आंसर होगा, ठीक है। तो इसमें एक मोटे तौर पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, अगर बिटवीन ह्यूमन एंड नेचर के बीच में लिखें तो प्रकृति हमारी क्या हो सकती है? जैसे इस कहानी के हिसाब से लैंको बहुत मेहनत करता है, उसकी मेहनत में कोई कमी नहीं होती है, सारा कुछ बेहतर चल रहा होता है, बट लास्ट में बारिश ऐसी हो जाती है, ओले ऐसे गिर जाते हैं कि उसका सारा फसल नष्ट हो जाता है। यानी प्रकृति का किसी का पकड़ नहीं है प्रकृति के ऊपर, प्रकृति कुछ भी कर सकती है, वो अपने हिसाब से चलती है, सिचुएशन के हिसाब से चलती है। लेकिन हमको क्या करना होता है, हमको मेहनत करना होता है। हमारा काम है बस मेहनत करना, फल देना भगवान का काम है। प्रकृति क्या है, एक तरह का भगवान का समझ लीजिए। इस कहानी के हिसाब से क्या समझेंगे प्रकृति को? भगवान। अब भगवान अपने हिसाब से काम करते हैं, आपके और हमारे हिसाब से काम नहीं करते हैं। मानव कैसे काम करता है सोचिए। यहां पर तुलना दो जगह कर दी गई है, एक लैंको की, लैंको भी एक इंसान है और पोस्टमास्टर और उसके स्टाफ्स भी इंसान है। सोचिए, पोस्टमास्टर लोग सारा पैसा भेज रहे होते हैं, लेकिन लैंको को ये लग रहा होता है कि ये लोग क्रुक हैं, ये लोग पैसा ले लिए हैं। सोचिए, हमारा दिमाग कैसा है, जो हमारा मदद करता है, कभी-कभी हम उसी को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मान लेते हैं और हम गलत स्टेप ले लेते हैं दोस्त। ठीक है, इस तरह से हम लोग क्वेश्चन को लिख सकते हैं। तो हमको लगता है कि आप लोग क्वेश्चन थोड़ा समझ में आया होगा। आप लोग ट्राई कीजिएगा खुद से लिखने का, इसको मैच कराइएगा, जो भी दिक्कत होगा कमेंट बॉक्स में डालिएगा दोस्त, हम ट्राई करेंगे इसको सॉर्ट आउट करने का। ठीक है, अब मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए सेक्शंस के साथ, अगले चैप्टर के साथ। ठीक।